अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to Green Tech Solar Pakistan. यार अल्हम्दुलिल्लाह बारिश काफ़ी हो गई है कराची में और पानी भी काफ़ी खड़ा हो गया है। ऐसे में solar panels जिनके लगे हुए थे उनको कोई फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा?
जी बिल्कुल बिल्कुल फ़ायदा हो रहा है। सूरज तो गायब हो गया उनका, तो आप बोलेंगे फ़ायदा कैसे हो रहा है। उनको फ़ायदा इस तरह हो रहा है कि उनके solar panels वॉश हो रहे हैं, किसी हद तक उनके पैनल्स पे जो मिट्टी लगी थी वो कम हो जाएगी। जिस जिसने पहले से साफ़ कर लिए थे solar panels, बहुत से लोग कल लगे हुए थे साफ़ करने, तो उनको आज इतना फ़ायदा नहीं होगा। बट जिन्होंने कभी साफ़ नहीं किए तो उनको थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाएगा, उनके solar panels थोड़े से पहले से क्लीन हो जाएंगे। तो जब 2-3 दिन बाद सूरज सही से निकलेगा तो उनके solar panels ज़्यादा प्रोडक्शन कर रहे होंगे। वैसे तो रूटीन में आपको वॉश कर लेना चाहिए, solar panels को साफ़ कर लेना चाहिए। अगर आपने नहीं करे तो थोड़ा बहुत फ़ायदा आज आपको हो रहा है। बट आप देखें अभी भी सनलाइट है, इस सनलाइट में भी solar panels प्रोड्यूस कर रहे हैं। 30-35% पे solar panels की प्रोडक्शन चल रही है अभी इस करंट एटमॉस्फेयर में, क्योंकि सनलाइट देखें है, बादल भी है बट सनलाइट भी है, तो कोई मसला नहीं है। दूसरा फ़ायदा यह है कि 32 डिग्री सेल्सियस का टेम्परेचर हो गया ना अभी, तो 32 पे ये है कि आपको एसी चलाने की ज़रूरत फील नहीं हो रही।
कम होती है, हाँ।
तो जब solar प्रोडक्शन कम है आपकी, तो आपकी कंजम्पशन भी कम हो गई है, तो वो तकरीबन चीज़ें आपकी कंट्रोल में ही है और बैलेंस में ही चल रही है कि इवन दो solar प्रोडक्शन कम है तो कोई मसला नहीं है, आपकी जो कंजम्पशन है वो भी कम हो गई है। इसी तरह ग्रिड पे भी जो लोड है वो, अगर हम नेशनल लेवल पर बात करें तो ऐसे वेदर में लोग एसी नहीं चला रहे होते ना, बिला वजह तो कोई एसी नहीं चलाता। तो जब ग्रिड पे लोड कम है तो जो solar प्रोडक्शन हो रही है वो भी कम हो रही है, तो ग्रिड को भी कोई इतना नुकसान नहीं हो रहा होता है। चले भाई, वो पेमेंट करे पहले ही निकल गया।
अच्छा, ग्रिड को तो नुकसान इस तरह नहीं होता, पर ऑन the other hand अगर आप देखें तो प्रोडक्शन तो हमने करी भी है ना। अब जो जिन जनरेटर को हमने बोला हुआ है ऑन रहना तुम, क्योंकि हमें किसी भी टाइम ज़रूरत पड़ सकती है, तो वो तो ऑन है पीछे से।
बिल्कुल, वो तो एक बेकार निज़ाम बनाया हुआ है ना कि जिसमें रियल टाइम मॉनिटरिंग ही नहीं है और रियल टाइम बैलेंसिंग नहीं है।
अच्छा,
प्रोडक्शन और कंजम्पशन के बीच में गैप है। अगर कंजम्पशन ज़्यादा ऊपर निकल जाती है तो ग्रिड ब्लैकआउट कर जाती है, ब्राउन आउट्स आ जाते हैं, ग्रिड वहाँ बंद हो जाती है। और अगर ये क्या हो गया,
कुछ नहीं हुआ, पानी वानी खड़ा होगा या कोई स्लिप हो गया होगा, पानी खड़ा होगा।
पानी खड़ा हुआ है, पानी खड़ा हुआ है, पानी से बच रहे हैं।
अच्छा, मैं अभी मुझे ये बताएं, जो ये जो प्रॉब्लम है कि यार जो भी हमारे पावर प्लांट्स हैं, पावर प्लांट्स को ऑन रखना पड़ता है क्योंकि किसी भी टाइम कंजम्पशन आ सकती है। अगर दूसरी तरफ देखें तो जो solar की बैटरीज हैं, solar की बैटरीज तो नहीं, जो बैटरी बैंक्स हैं, अगर उसको इंस्टॉल करें तो उसको तो नहीं हर वक्त आपको ऑन रख के उसकी तो कॉस्ट नहीं आती ना ऑन रखने की। अगर आप समझ लेंगे 200 मेगावाट का आपने एक प्लांट ऑन कर रखा हुआ है जिसकी कॉस्ट है, जो कोल पे चल रहा है या किसी भी चीज़ पे चल रहा है, जो एक बैकअप पे हमने ऑन रखा हुआ है।
बिल्कुल ऐसे।
On the other end 200 megawatt की एक बैटरी हमने चार्ज करके solar से चार्ज कर रहे हैं और उसको हमने रखी हुई है, तो दोनों की कॉस्ट में और दोनों पे जो यूनिट्स बेचेंगे उनमें क्या फ़र्क आएगा, ज़रा ये समझाएं प्लीज़।
देखिए बहुत फ़र्क आएगा, क्योंकि आपने जो जनरेटर है वो आपने स्टैंड बाय मोड पे ऑन नहीं रखा, वो आपने रनिंग मोड पे ऑन रखा है। ये फ़र्क है ना। एक बोलता है ना जी ये बिल्डिंग है, ये अपार्टमेंट्स है, ये स्टैंड बाय जनरेटर की फैसिलिटी के साथ आते हैं। वो जो स्टैंड बाय जनरेटर होता है वो बस स्टैंड बाय होता है, वो ऑन नहीं हुआ हुआ होता है। ऐसा नहीं होता कि लाइट जाएगी तो वो instantly within 10 millisecond transfer करेगा आपकी Electricity को। ये जो ग्रिड लेवल पे जनरेटर्स हैं और बाकी प्रोडक्शन लेवल के तरीके हैं, इसमें चीज़ें ऑन रख देते हैं, तो वो जो भी चीज़ ऑन होती है वो फ्यूल खा रही होती है, बिला वजह फ्यूल खा रही होती है, आप उस पर लोड भी नहीं डाल रहे होते, आपको ज़रूरत भी नहीं होती, बट ऐसी बिला वजह क्योंकि निज़ाम ऐसा है तो उसमें वो चीज़ ऑन होती है, तो वो फ्यूल भी खा रही होती है, उसका खर्चा भी हो रहा होता है। जो बैटरी की एग्जाम्पल है उसमें बैटरी एक स्टैंड बाय मोड पे है, बैटरी एक बैकअप पे मौजूद है, उसमें एनर्जी आपने स्टोर करी हुई है, और अगर आपके लोड को पावर चाहिए होगी तो इंस्टेंटली आपके जो भी इन्वर्टर्स हैं, जो भी डीसी बैटरीज में तो डीसी पावर होती है ना, तो वो डीसी को इन्वर्ट करेंगे और एसी में कन्वर्ट कर देंगे और आगे आपके लोड को रियल टाइम में पावर दे देंगे, इंस्टेंटली दे देंगे कि आपको ट्रांसफ़र फील नहीं होगा। तो उसमें कोई आपकी फ्यूल की रनिंग कॉस्ट नहीं आई। ऐसा नहीं हुआ कि 2 दिन तक अगर आपने बैटरी से पावर नहीं ली तो आपका ये 50 लाख रुपए का फ्यूल उड़ गया, ऐसा कोई कुछ भी नहीं हुआ।
जो आपको 50 लाख का फ्यूल पर आगे कंज्यूमर पे ट्रांसफर करना पड़ेगा ना, क्योंकि आप भी तो जेब से नहीं भर रहे होंगे।
क्यों? बिल्कुल बिल्कुल
आप भी बोलेंगे चलो यार जो यूनिट मैं देता हूँ बेचता हूँ उसमें 2 रुपये एक्स्ट्रा लगाओ ताकि मैं अपना एक कॉस्ट रिकवर करूँ।
बिल्कुल, आप
ऑन the other hand अगर आपने बैटरी इंस्टॉल करी भी हो तो आप पे तो वो कॉस्ट आई नहीं, तो आपको पास ऑन करने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी।
कोई ज़रूरत नहीं है। अब आप जब बैटरीज की कैलकुलेशन करते हैं तो हर बंदे के जहन में आया था जी उसकी तो लाइफ ही 10 साल है, और जब आप जनरेटर्स की बात करते हैं तो वो जी उसकी तो कोई मसला ही नहीं है, वो तो रिपेयर भी हो जाएगा। तो भाई उसमें जो फ्यूल डाल के बैठे रहते हैं आप, और उसके साथ उसका सिस्टम ये कहता है कि उस चीज़ को ऑन भी रखना है ताकि जैसे इंस्टेंटली पावर चाहिए हो तो वो आपको इंस्टेंटली मिले, तो ऐसे तो नहीं चलता। उसमें फ्यूल की कॉस्ट आप कंसिडर नहीं करते, बैटरीज में उसकी लाइफ को आप 2 साल बैटरी की लाइफ को कंसिडर कर लेते हैं। तो बायस होता है उसमें, यही है कि आप गलत ही डिसीजन लेके बैठे हुए होते हैं। और करंटली जो नुकसान हो रहा है वो यही हो रहा है कि एक तो बेकार मीन्स ऑफ जनरेशन है, बेकार मीन्स ऑफ प्रोडक्शन है, ओल्ड स्कूल है।
ओल्ड स्कूल है।
उसके बाद फिर आपने बायस्ड एग्रीमेंट्स करे हुए हैं, कैपेसिटी पेमेंट्स पे करे हुए हैं, क्या आप बनाएं या ना बनाएं, तो फ़कीराना सोच की बेसिस पे किए हुए हैं कि हम थोड़े पैसे देंगे तो कोई आएगा नहीं, तो चलो बहुत ज़्यादा पैसे यूनिट के दे देते हैं तो हमारे पास को बिजली लगा दे, उसका एहसान होगा कि वो हमारी बिजली प्रोड्यूस करके हमें दे दे, फिर हम उससे ले या ना ले ये हमारा मसला है, बस वो क्योंकि बना सकता है तो हम उससे पैसे ले लिया करेंगे। तो फ़कीराना सोच पे सारा के सारा एग्रीमेंट किया, वो फ़कीराना सोच और फ़कीर से फ़कीर तर बनाती जा रही है <laughs> क्योंकि ना वो हम बिजली यूज़ कर पा रहे हैं और ना हम उनके पैसे दे पा रहे हैं, क्योंकि वो तो एक अनअकाउंटेड फॉर एक पूरा पहाड़ खड़ा हो गया पैसों का।
तो ऐसे सिनेरियो में क्या करेगा कंज्यूमर, क्या करेगा कंज्यूमर?
टेक्नोलॉजी को समझें, टेक्नोलॉजी को समझें, स्मार्टली प्ले करें, कोई इतनी मुश्किल चीज़ नहीं है। आसान अल्फाज में आपको बैकअप चाहिए होता है। देखें, कभी भी ऐसा नहीं होता कि आपकी जो भी आपकी कंजम्पशन है वो एक ही चल रही होगी, एक ही लाइन पे चल रही होगी, कोई लीनियर नहीं चल रही होती। किसी भी मुल्क में ऐसा नहीं होता, ये ऊपर नीचे होती रहती है।
ऐसे ही है।
तो ये जो ऊपर नीचे होती है उसके लिए आपको बैकअप पे एक्स्ट्रा बना के हर वक्त ग्रिड में लाइन में देनी पड़ती है कि कहीं भी ज़्यादा कंजम्पशन आ जाए तो वो उसको पूरी कर सके। और उसमें लॉसेस भी होते हैं। करना ये है कि उन लॉसेस को मिनिमम करना है, मिनिमम से मिनिमम करना है, ताकि उसकी प्रोडक्शन कॉस्ट में इफेक्ट कम से कम आए। ये तो कोई अक्लमंदी नहीं है ना कि 18,000 क्या हमें चाहिए और हम 24,000 बनाते रहे। हम तो यहाँ तो माशाल्लाह हम 46,000 की कैपेसिटी पे चल रहे हैं,
नहीं, हम देखें अगर 18,000 हमें चाहिए, फ़र्ज़ करें हमें फ़र्ज़ करें 18,000 मेगावाट चाहिए और हम कैपेसिटी हम रखते हैं कि हम 22,000 24,000 बना सकते हैं। एक तो ये मसला हो गया ना कि हमें चाहिए कितनी और हम बना कितनी सकते हैं। दूसरा मसला ये है कि रियल टाइम में कैसे मैनेजमेंट कर रहे हैं आप। रियल टाइम का मसला ये है कि आपको अभी इस सेकेंड 18,000 चाहिए, तो आप बोलते हैं चलो 18,000 एग्जैक्ट तो नहीं बनाएंगे ना हम, तो हमें किसी एक इलाके ने मिल के एसी ऑन कर दिए सारे और लोड बढ़ा दिया, या किसी मोहल्ले ने इंडस्ट्री अपनी पूरी ऑन कर दी, तो 18,000 की डिमांड से 19,000 पे चली आएगी, वो एरिया तो फीडर ट्रिप कर जाएंगे।
ठीक है,
फिर आप क्या करेंगे? उसका हल ये नहीं है कि आप 18,000 प्लस 4,000 मेगावाट के जनरेटर्स ऑन करवा के बैठ जाएं,
एक्स्ट्रा, और वो बिजली ज़ाया करते रहें जब तक यूज़ ना हो रही हो, वो तो आप ज़ाया ही कर रहे होंगे ना।
वो तो ज़ाया ही होगी। अब वो जो 4,000 की आपने एडिशनल जनरेशनल कैपेसिटी ऐड करी ना, वो आपने उसकी रन टाइम पूरी कॉस्ट आ रही है, क्योंकि उसमें फ्यूल बर्न हो रहा है और उसकी मेंटेनेंस कॉस्ट भी आएगी। तो उसका ये तरीका नहीं है कि आप 4,000 को उसी मैकेनिज्म के थ्रू प्रोड्यूस करें।
बिल्कुल ऐसे
वो 4,000 आप पैसिव मेथड्स के थ्रू प्रोड्यूस करेंगे, जो कि बैटरीज होती हैं कि आपको अगर बफर चाहिए तो वो इंस्टेंटली पावर आपको दे दें। ये हल नहीं है कि 18 प्लस 4,000 के जनरेटर चला दिए, चाहिए 18 ही, वो 18 वाले भी ठंडा मौसम हुआ 16,000 पे आ गया, 4 जमा 2 6,000 मेगावाट आप बिला वजह उड़ाई जा रहे हैं। ऐसे नहीं होता। अच्छा, दूसरा Pakistan का मसला एक ये भी है ना कि हमने जो अग्रीमेंट करे हुए वो कैपेसिटी बेस्ड करे हुए हैं, तो हम तो अकाउंट ही नहीं करते कि वो 4,000 ऑन हुए कि नहीं हुए। अच्छा, वो जिसके 4,000 होते हैं वो ऑन करता भी नहीं है, वो बोलता है इनको कौन सा चाहिए जो मैं ऑन करके बैठ जाऊँ। वो जब चाहिए भी होते हैं तो वो दे ही नहीं पाता, ग्रिड ब्लैकआउट कर जाती है। <laughs> तो सोने पे सुहागा हो रहा होते हैं, जब चाहिए होती है तब मिलती नहीं है। और अग्रीमेंट ऐसा हुआ हुआ है कि ऐसे जैसे सारा का सारा ही सिस्टम ऑन हो हर वक्त, फुल कैपेसिटी पे पूरा सिस्टम चल रहा हो, इन रियलिटी सिस्टम चल ही नहीं रहा होता। तो बिल्कुल ही कोई फ्लॉड।
भाई, तो समझने की बात है, कोई इतना मुश्किल डिज़ाइन नहीं है कि आप बोलें कि यार सिस्टम डिज़ाइन ही नहीं हो सकता इस मुल्क को बिजली देने का, जो इस मुल्क का सबसे बड़ा इस टाइम पे मसला हुआ हुआ है।
कोई इतना हार्ड एंड फास्ट नहीं है।
अच्छा उससे बड़ा मसला ऐसा नहीं है कि कैपेसिटी ना हो, जनरेशन ना हो, डिस्ट्रीब्यूशन ना हो रही हो। मसला बस यही है कि जो अग्रीमेंट्स करे हुए हैं, जो जिस टर्म्स के ऊपर चीज़ें सेट करते हैं ना, वो इतनी बायस्ड होती हैं कि और सारा का सारा जो बोझ होता है वो कंज्यूमर पे पास ऑन कर देते हैं। तो कंज्यूमर बेचारा कहाँ से पैसे ला के देगा? अगर 20 रुपए की प्रोडक्शन कॉस्ट आ रही है तो कंज्यूमर को आखिर में पड़ी 80-85 रुपए की, वो तो कोई बैलेंस ही नहीं है।
नहीं, वो कोई वही ना, वो कोई देख ही नहीं रहा ना कि ये जो लॉस हो रहा है, जो इसमें लॉसेज हैं, ये क्यों जनरेट हो रहे हैं, ये कोई बात करे इस पे या कोई किसी को रोकेगा तो होगा ना। अगर आप एक कंपनी चला रहे हैं, उसमें बस लॉस हो ही जा रहा है, आप बोल रहे हैं कोई बात नहीं मैं पैसे डालता रहूंगा, मैं डालता रहूंगा, तो आप डालते रहें पैसे, आप रोकेंगे ना उसे, भाई ये किस खुशी में लॉस हो रहा है मुझे ये तो बताओ, क्यों लॉस हो जा रहा है, क्यों लॉस दोबारा से दोबारा हो जा रहा है, रोज होता रहता है और कोई पूछता ही नहीं है उसे, कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा,
बिल्कुल ऐसी। अच्छा, उसका सबसे आसान तरीका ये होता है कि आप एक ऑल्टरनेट प्राइवेट कंपनीज को आने दें कि जो बिजली प्रोवाइड कर सकें, और फिर आप उसमें टर्म सेट कर लें और उनको इन्फोर्स करवा लें। लेकिन बिजली का जो मैकेनिज्म है वो सिर्फ एक कंपनी के हाथ में ना हो, प्रोडक्शन भी हर बंदा कर सके, जनरेशन भी हर बंदा कर सके, डिस्ट्रीब्यूशन भी हर कोई कर सके, रेवेन्यू जनरेशन भी कर सके। फिर ऑटोमेटिकली देखें, अगर आपने टर्म्स रूल सही फेयर सेट कर ली और आप इन्फोर्स करा सकें तो ये खुद ही कंपनी सारे अपने मामला ठीक कर लें। लेकिन वहाँ भी अगर आपकी नेग्लिजेंस हो और आपका बायस हो और आप रूल्स भी दो नंबर बनाए फिर इन्फोर्स भी गलत करवा लें, तो वो भी मामला ठीक नहीं हो सकता। ज़रूरी नहीं है कि अपने हाथ से ठीक करें जाके। स्टेट का, गवर्नमेंट का काम तो यही होता है कि अच्छे रूल्स बनाए और उनको इन्फोर्स करवा ले, काम करने वाले खुद ही सही से कर लेते हैं। तो दूसरा ये है कि आप प्राइवेटाइज करें, जो करंट कंपनीज है उनको भी करें, लेकिन उसके साथ कंपटीशन भी आना चाहिए। फिर इन्हीं को प्राइवेटाइज करने से ये तो फिर पार्टनर कर जाते हैं गवर्नमेंट के साथ, और फिर उन्हीं के फ्रंट प्लेयर्स बन जाते हैं, उन्हीं के लिए टैक्स कलेक्ट करना शुरू कर देते हैं, उससे फिर कोई फ़ायदा नहीं होता गवर्नमेंट कंज्यूमर को। तो एक वो तरीका भी है, एक ये तरीका भी है कि जो चीज़ अपने हाथ में उसको भाई खुद ही ठीक कर लो, कोई इतना मुश्किल थोड़ी है, किसी और को आगे ठीक करने की क्या ज़रूरत है। खैर, कंज्यूमर तो अभी करंटली पिस ही रहा है और बिजली का 25% बिजली का बिल दे रहा है और 75% नाअहली और टैक्स का बिल पे कर रहा है।
और वो भी अपनी नहीं दूसरों की।
आप नहीं आप
चलें इसको रैप अप करें।
मेरे ख्याल वीडियो को करते हैं। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा शेयर करें। कमेंट से बताएं आपके यहाँ बारिश हो रही है नहीं हो रही है, और बारिश होने से आपके solar प्रोडक्शन में कोई फ़ायदा होता है आपको या कमी आती है उसमें।